स्टेडी मेकनिकल इंजिनिरिंग में आपका स्वागत है मेरा नाम है रोहित जारवाल आज हम बात करेंगे objective of Morse key test के बारे में Morse key test काम आता है it is used to obtain the indicated power without any pressure measuring device but the primary objective is to determine the mechanical efficiency यानि हम इससे indicated power निकाल सकते हैं सलेंडर की और साथ ही mechanical efficiency भी निकाल सकते हैं जो कि इसका primary objective होता है और इसमें हमें किसी तरह के pressure measuring device की जरुत नहीं होती है ठीक है अब इसके बाद हम इसमें क्या करते हैं दीरे-दीरे step by step जैसे एक cylinder के output को cut करते वे जाते हैं और remaining की brake power हम निकालते वे जाते हैं इस तरह से ये काम करेगा अभी देखते हैं अभी आप समझ जाएंगे दो मिनिट में इसमें एक चीज का दियान रखना है अगर हमारे पास petrol engine है system में तो उसका हम supply कट करेंगे spark plug को shot करने करके और अगर हमरे पास diesel engine है तो उसकी हम supply कट करेंगे उसकी fuel supply को कट करगे ठीक है ये हमारे काम आता है SI और CI दोनों engine के लिए उसके बाद इसके कुछ drawbacks भी है use for multi cylinder only के वल multi cylinder minimum 2 cylinder होने चाहिए तब ही हम इस test को काम में ले सकते हैं during मोर्स की test each cylinder is free one by one and the reading were taken break power की हम reading लेते हैं one by one हर cylinder को काट के जैसे मैंने बताया आपको पहले ये चीज में आपको बता चुका हूँ SI में spar plug short कर देते हैं fuel supply cut कर देते हैं CI के case में उसके बाद it is applicable for both CI and SI अब ये देखिए जैसे हमारा पहले system पूरी तरीके से सारा चालू है तो चार cylinder का system मान लीजिए तो हमें चार से break power में लेगी प्लस चार की frictional power है इनका sum होगा चार की indicated power के ब्राबर अब आप यह माली जी हमने एक cylinder को cut कर दिया तो अब हमें break power में लेगी तीन से पर cylinder चारों चल रहे हैं इसलिए फ्रिक्शनल पावर तो जो cylinder off है उसकी भी आईगी तो हमारे पास equal to हो जाएगा three times indicated power तो यहां से जब हम इस equation को उपर वाली से निच वाली को minus करेंगे तो हमारे पास मनेगी यह 4b minus 3b equal to i तो यह जो difference आएगा reading में यह हमारा first cylinder का जो हमने short कर दिया है उसका input होगा यानि हमारा maximum input में से बच्चेवे cylinder का input जब हम निकाल देंगे तो जो cylinder off था उसका किता input होता वो हमारा निकल के आ जाएगा ठीक है इसको आप हम एक question से समझते हैं देखिए जैसे during the testing of four cylinder IC engine the following reading were made determine the mechanical efficiency of the engine यह हमें readings दी हुई है जब सारे cylinder चालू है all cylinders fired तब four times break power यानि चार cylinder की break power हो में इतनी मिल रही है उसके बाद cylinder one को हमने off कर दिया तो केवल तीन की break power मिल रही है वो इतनी है ऐसे second को भी cut कर दिया first को चालू कर दिया second को cut कर दिया तो यह break power है इस तरीके से हम one by one सभी cylinders को cut करते जाएंगे अब हम क्या करेंगे जैसे कि हमने वहाँ देखा था total में से हम तीन की break power में निकालेंगे तो जो shot हुआ है उसकी indicated power में मिल जाएगी तो यहाँ पर first यह total power है जब चारो cylinder चालू है उसके बाद यह पहला cylinder not fired है यहाँ पर केवल तीन की break power मिल रही है अब इनका जब हम difference निकालते हैं तो यह हमारे पास first वाले cylinder की indicated power आ जाएगी ऐसे हम total में से जब second वाला cut कर दिया उसका difference निकालेंगे तो हमें second वाले के indicated power मिल जाएगी ऐसे हम चारो के indicated power निकाल लेंगे अब हम क्या करेंगे total indicated power का sum कर लेंगे total indicated power i1, i2, i3, i4 और total break power हमें question में already दी हुई है तो यहाँ से हम mechanical efficiency निकालेंगे break power upon indicated power जो हमारे पास आजाएगी 81% ठीक है एक important चीज का इसमें दिया रखना है जब हम indicated powers निकालते हैं तो जिसकी indicated power सबसे ज़्यादा आती है वो हमारे लिए best cylinder होता है जैसे यहाँ पे 4 cylinder की indicated power maximum निकल के आ रही है तो यह हमारे लिए best cylinder है ठीक है तो ऐसे यह मोर्स की टेस्ट काम करता है thank you for watching video